ओम नमः शिवाय। और साथ में भी आपके लिए अगले तीन चौदह अप्रैल 2022 तक आज से ही लेकर के एक विशेष मंत्र है जो अवश्य करते ही रहना चाहिए। ओम हों जुं सः ओम भूर्भुवः ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्युर्मुक्षीमामृतात् स्वः भुवः भू ओम सः जुं हों ओम। ये महामंत्र है और ये आपको इसलिए करना चाहिए कि इस पीरियड में चौ अभी भी वर्ष के शुरू से लेके और 14 अप्रैल तक आप जो देवगुरु दिख रहे हैं कुंभ राशि में यहाँ पे संचरण करते हुए दिख रहे हैं आपके अष्टम भाव में। यूँ तो ये विपरीत राजयोग के का निर्माण है, फिर भी स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से, खर्चे के दृष्टिकोण से ये 14 अप्रैल तक की का जो समय आपके लिए रहेगा ये काफ़ी परेशान करने वाला रहेगा। तो आपको अपने स्वास्थ्य पर और साथ ही अपने पिताजी के स्वास्थ्य पर भी विशेष सावधानी रखनी चाहिए। इस बीच में देख रहे हैं जनवरी माह के लिए ये 15 जनवरी का हमने लगाया हुआ है, तो अभी 15 जनवरी के पहले सूर्यदेव आपके धनु राशि में अर्थात छठे भाव में यहाँ पे हैं, तो 15 जनवरी तक तो स्वास्थ्य में विशेष परेशानी नहीं आएगी, क्योंकि सूर्यदेव के कारण चले आ रहे पुराने रोग भी इस समय आपके दूर हुए होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब सूर्यदेव 15 जनवरी से लेकर के और 15 फरवरी तक यहीं पे रहेंगे और आप देख रहे हैं कि यहीं पे बुध भी हैं, यहीं पे शनि हैं और 19 जनवरी से बारह फरवरी तक शनिदेव अस्त भी रहेंगे। तो यदि आप विवाह करने के इच्छुक हैं तो इस पीरियड में आपका विवाह बिल्कुल भी कहीं तय नहीं होगा। कितना भी अच्छी दशा क्यों न चल रही हो, इधर बाधाएं रहेंगी ही रहेंगी। और उसके बाद से यदि विवाहित हैं तो कम उम्र है तो भी कुछ न कुछ पत्नी से खटपट अवश्य होगी, ईगो से बचना है, नहीं तो आर पार की भी स्थिति हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे के शनिदेव बिल्कुल अस्त हैं और साथ में सूर्य का वहीं पे गोचर चल रहा है, सूर्य का भी, बुध भी कलाकारी स्थिति वहाँ बनाते हैं, तो इसलिए सुपरियरिटी कॉम्प्लेक्स वाली स्थिति हो सकती है और झगड़ा हो सकता है और ये आर पार भी जाने की स्थिति बना सकता है, इसलिए आपको सावधान अवश्य रहना चाहिए। तो जैसे ही थोड़ा सा झगड़ा हो हट जाइएगा, ये वाला पीरियड। पत्नी वृद्ध हैं अथवा जीवन साथी वृद्ध है, पत्नी को मेरी हर वीडियो में पत्नी पत्नी ही निकलता है, तो ये आप हमेशा यही समझिएगा कि जीवन साथी, जीवन साथी, जब भी सप्तम भाव की मैं बात करता हूँ पत्नी ही आता है, और पुराने शास्त्रों में यही मिलता है, क्योंकि पुरुष प्रधान तब समाज रहा और पुरुष वही ज्योतिष को दिखाने भी विशेषतया जाते थे, तो इस तरह का रहा। तो इसको जीवन साथी ही आप समझा करें। तो जीवन साथी के लिए यह टाइम अच्छा नहीं है, इसलिए हर किसी को अपने जीवन साथी से बहस से बचेंगे, जितनी ज़रूरत है उतना ही बोलेंगे इस टाइम में, तो वही बेहतर आपके लिए रहने वाला रहेगा।
उसके बाद से 15 जनवरी से 15 फरवरी मकर में तो ये हैं, और 15 फरवरी से मार्च तक ये आ जाएंगे यहाँ आपके कुंभ में आ जाएंगे। गुरु भी यहीं रहेंगे, इस बीच में गुरु अस्त हो जाएंगे। तो पिताजी के स्वास्थ्य को लेकर के विशेष सावधानी रखनी होगी, अपने भी स्वास्थ्य के लिए विशेष सावधानी रखनी होगी, अपने धन को भी पकड़ के रखना होगा, धन हानि का भी योग बनेगा। अब पिताजी जाते हैं तो भी निश्चित तौर पे हानि है, उससे बड़ा क्या धन है, भाग्य की भी हानि है। और साथ में आपका ये पंच ये धनेश भी यहाँ से आ जाएंगे और यहाँ भी अष्टम भाव में जाकर हानि। इन सभी परेशानियों से आपको चित्त भी रोग हो सकता है, जैसे बुखार आदि हो जाना, तो इस तरह की स्थिति बनी रहेगी। और इसीलिए पहले ही महामंत्र का हमने जो कहा उसे जपते रहेंगे तो ज्वर वगैरह रोग वगैरह से विशेष आपको जो है लाभ प्राप्त हो जाएगा। ये तो नहीं होगा, लेकिन यदि पिताजी की उम्र हो गई है, काफ़ी अधिक उम्र है, तो उस समय कहाँ रोक पाएंगे, तो वो तो सबका आना जाना लगा ही है। तो जब उम्र हो जाएगी तो कोई परेशानी नहीं, छोटी मोटी परेशानी है बीच का वो है तो वो कट जाता है महामृत्युंजय मंत्र से। उसके बाद से 15 मार्च से लेके अप्रैल में सूर्यदेव मीन में आ जाएंगे, तो भी थोड़ा सा पिताजी के लिए, पिताजी से मतभेद कह सकते हैं, अनबन कह सकते हैं, बहसबाजी कर सकते हैं, और इच्छित जो कार्य होंगे आपके वो नहीं होंगे, उसमें कुछ न कुछ अवरुद्धता की स्थिति रहेगी, तो वो उस समय भी आपको सावधान अवश्य रहना चाहिए। 15 अप्रैल से मई के बीच सूर्यदेव यहाँ आ जाएंगे। सूर्यदेव के अनुसार ये गोचर तो बहुत अच्छा हो जाएगा। उसी बीच में 29 अप्रैल को शनि यहाँ से होकर के आ जाएंगे आपके अष्टम भाव में और आपको लग जाएगी ढैया। तो अष्टम स्थान ढैया, यूँ तो ये भी विपरीत राजयोग बनेगा, लेकिन विपरीत राजयोग अष्टम अष्टमी इसमें वहीं पे हैं, तो शनिदेव उम्र की तो हानि नहीं करेंगे, फिर भी इनकी दृष्टि नहीं देखिए यहाँ कर्म नौकरी आदि को बचा के रखना होगा। तो यहाँ पे सूर्य भी हैं तो पुनः पिताजी के लिए भी ठीक ठाक नहीं है, तो सूर्य गोचर में है, ये हमारा तो बलवान आपके लिए स्थिति है, नौकरी नहीं जाएगी, नौकरी मिलने का योग है इच्छित कार्यों के करने का, तो ये माह तो सूर्य बचा ले जाएंगे आपके सूर्य को यहाँ से देखने से। लेकिन उसके बाद 15 मई से 15 जून में सूर्य यहाँ पे आ जाएंगे लाभ भाव में, गोचर यहाँ भी अच्छा है और नौकरी आदि मिलने, इच्छित कार्य वगैरह करने की, लेकिन तब पिताजी के लिए थोड़ी सी परेशानी रहेगी और ये जो कार्य क्षेत्र पे कुछ न कुछ मनमुटाव आदि होना शुरू होगा, और फिर भी आप बच जाएंगे, अच्छा चल जाएगा, ठीक ठाक चल जाएगा। सूर्य का गोचर अच्छा और गुरु यहाँ पे आ जाएंगे तो पिताजी का स्वास्थ्य तो बिल्कुल उत्तम हो जाएगा, भाई बहनों के लिए ठीक हो जाएगा।
आपका भी हेल्थ अच्छा रहेगा, साथ में संतान आदि के लिए भी स्थिति अच्छी बनेगी। जो गुरु चौदह अप्रैल को यहाँ पे आएंगे तो गुरु आपके लिए संभालने लग जाएंगे। तो आपको सावधान रहना है कब तक? चौदह अप्रैल के पहले तक आपको विशेष सावधान रहना है देवगुरु के नीच यहाँ अष्टम स्थान जाने के कारण। लाभ क्या होगा चौदह अप्रैल तक यदि आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं, कंपटीशंस के लिए प्रयासरत हैं, तो संघर्ष करेंगे तो आपको सफलता मिल जाएगी। यही है विपरीत राजयोग। और इस बीच में जैसे पिताजी जाते हैं तो उससे भी हो सकता है उनके पद प्रतिष्ठा सम्मान आदि का उत्तराधिकारी अगर आप हो जाएं, बीमे का धन वगैरह मिल जाए, तो ये सब विपरीत राजयोग में आ जाता है। इधर इधर जो बना है तो विपरीत राजयोग को ऐसे ही समझिएगा कि विपरीत परिस्थिति उत्पन्न होना और उससे निकल के आपको सुखद स्थिति की प्राप्ति होना। तो अब जो है पंद्रह, हाँ यहाँ हमने कहा कि शनिदेव यहाँ आ जाएंगे तो तब आपको महामृत्युंजय मंत्र की का लाभ जो है देते मिलता रहेगा, गुरुदेव संभालते रहेंगे, स्थिति अच्छी रहेगी। लेकिन अब सूर्यदेव अब यहाँ आ रहे हैं और ये आ रहे हैं पंद्रह जून से जुल पंद्रह जुलाई के बीच में। अब ये स्थिति द्वादश भी सक्रिय, अष्टम भी सक्रिय, तो धन हानि का बहुत बड़ा योग बनेगा और साथ में पिताजी के स्वास्थ्य में भी पुनः कुछ न कुछ परेशानी आ सकती है, तो उस समय आपको सावधान रहना होगा। और राहु इस बीच में इधर चले आएंगे मेष में, राहु का दशम में भी गोचर अच्छा है तो यह प्रतिष्ठा नौकरी आदि दिलाते रहेंगे। तो थोड़ा सा ये महीना आपको पुनः ज्वर आदि देने की स्थिति में रहेगा, धन हानि की स्थिति में रहेगा, लेकिन उतनी परेशानी नहीं रहे जितनी माह के शुरू में रहेगी। और पंद्रह अगस्त से सितंबर के बीच में, पंद्रह जुलाई से पंद्रह अगस्त के बीच में सूर्यदेव यहाँ कर्क में आएंगे। गोचर अच्छा नहीं है, क्रोध आपको होगा, यात्राएं व्यर्थ की हो सकती हैं, पत्नी से विवाद हो सकता है, बहस हो सकता है अथवा साझेदारों से बहसबाजी हो सकती है। जिस जातक के पास जो स्थितियां रहेंगी उस तरह उसको कुछ न कुछ निगेटिव परिणाम ही होना है, तो उस समय आपको सावधान रहना चाहिए। पंद्रह सितंबर से अक्टूबर कन ये बीच देखिए, माफ़ कीजिएगा, पंद्रह अगस्त से सितंबर धनेश धन भाव में आ जाएंगे तो धन मिलेगा, वाणी अच्छी ये आपकी कार्य करेगी। तो इधर जो नुकसान रहेगा इन दो महीनों में, सूर्यदेव यहाँ जब आएंगे पंद्रह अगस्त से पंद्रह सितंबर तो आपको प्राप्ति हो जाएगी। पुनः एक महीने कन्या में आगे रहेंगे पंद्रह सितंबर से पंद्रह अक्टूबर तक, यहाँ भी जो नुकसान हुआ है इधर का वो यहाँ भरपाई करेंगे, नौकरी मिल जाएगी। यदि प्राइवेट नौकरी करते हैं, इधर नौकरी छूट गई तो यहाँ आके नौकरी मिल जाएगी, यहाँ आके नौकरी मिलने का योग बन जाएगा। नौकर चाकर छोड़ के गए होंगे आ सकते हैं, थोड़ा नए नौकर मिल जाएंगे।
तो सरकारी अधिकारियों से कोई अटका हुआ काम है वो बन जाएगा, वो जो बात से खटपट थी वो बन जाएगी। तो ये मतलब समय अच्छा रहेगा, मोटा मोटा आप जो करेंगे ठीक ठाक स्थिति रहेगी। अगला है तुला। तुला यहाँ के नीच बन जाते हैं और ये पंद्रह अक्टूबर से नवंबर का तुला वाला समय है, उस समय सावधान रहना है। माता जी के स्वास्थ्य को लेकर के विशेष सावधान रहना है, क्योंकि यहीं केतु है, यहीं राहु चल रहा है। तो ये साल यदि माता जी की उम्र अधिक है तो इस माह में माता जी के लिए बहुत कष्ट के आगमन की संकेत यहाँ से मिल रहा है। तो यदि आपके माता जी की उम्र अधिक है तो यहाँ तो विशेष सावधानी अपेक्षित है, अथवा उम्र कम है तो खटपट वगैरह हो सकता है, बहसबाजी हो सकती है, उनसे दूरी हो सकती है, दूर जा सकते हैं, इस तरह की स्थितियाँ रहेंगे। पंद्रह नवंबर से दिसंबर ये वृश्चिक में आ जाएंगे, तो यहाँ पे संतान के लिए अच्छा नहीं है और जिनकी प्रेगनेंसी चल रही है उनको इस समय विशेष सावधान रहना चाहिए, नहीं तो नुकसान होने की स्थिति हो जाएगी। तो डॉक्टरों की सलाह में रहना है इस पूरे माह। और उसके बाद से पुनः पंद्रह दिसंबर से पंद्रह जनवरी यहाँ पे रहेंगे, यानी माह के अंत में आ जाएंगे, तो माह के अंत में पुनः आपके लिए अच्छा ही रहने वाला रहेगा। कुल मिला जुला करके पिछले ढाई साल से जो आप सारी परेशानियों को झेल रहे थे, इस माह उससे तो लगभग अस्सी प्रतिशत बेहतर है, सौ प्रतिशत बेहतर है, क्योंकि गुरु आपके योग कारक ग्रह बनते हैं, वो अप्रैल में निकल के चले आ रहे हैं भाग्य भाव में, और आपको हर परेशानियों से निकालने के लिए वो तैयार बैठे रहेंगे। बीच बीच में चूँकि कर्क राशि के या कर्क लग्न के आपके जातक हैं, तो चंद्रमा बीच बीच में जब पकड़ में आएगा राहु केतु के अथवा अशुभ ग्रहों के, तो उस समय थोड़ी सी परेशानी आपको हो सकती है, क्योंकि ये ढैया का काल आपके लिए रहेगा। तो ढैया लगेगी आपको उनतीस अप्रैल से, लेकिन बहुत परेशानी का ये समय इसलिए नहीं रहेगा क्योंकि गुरु आपको आशीष देते रहेंगे। तो आपके लिए अगली आने वाली जो डेढ़ साल शनि के बचेंगे ढैया की, जब गुरु भी मेष में चले जाएंगे तो वो थोड़ी सी तो परेशानी करने उधर वाली स्थिति आएगी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक अवश्य करें।